नाजनी निगाहों से ना देख हम दरिया में नहाकर आए हैं। नाजनी निगाहों से ना देख हम दरिया में नहाकर आए हैं। हवाएं क्या खाक रास्ता रोकेगी हमारा, हम तूफानों से टकरा कर आए हैं। अपने सपनों को हकीकत में बदलने के लिए, अपने सपनों को हकीकत में बदलने के लिए हम अपनों को छोड़कर आए हैं। स्वागत है सभी साथियों का आपके अपने favourite education channel Study Exam Academy पर। मेरे सभी खाकी वर्दी के दीवाने और भावी कांस्टेबल साथी एक बार क्लास में लाइव जुड़ जाएं। तो सभी भावी नौजवान साथी क्लास में लाइव जुड़ जाएं। आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है। अपना टेलीग्राम ग्रुप आप जरूर ज्वाइन करें, Study Exam Academy, link description box में आपको नीचे दिया हुआ है, उसी को ज्वाइन करें। तो दोस्तों पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है स्क्रीन पर। राजस्थान राज्य में आईआईटी की स्थापना कहाँ की गई? सबसे पहले कोटा, जयपुर, बीकानेर या जोधपुर। जिस भी विद्यार्थी को आंसर आ रहा है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। शाम को आठ बजे डेली क्लास होती है इस यूट्यूब चैनल पर। तो डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जोधपुर में की गई थी। जो भी नौजवान साथी डी आंसर बता रहे हैं सभी का राइट होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या सबसे कम किस जिले में है? बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर या जालोर। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि राजस्थान में सबसे कम जनसंख्या है जैसलमेर जिले की। किस जिले की है? जैसलमेर की। तो बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो सर्वाधिक जनसंख्या पूछे तो ध्यान रखना जयपुर जिला है। कौन सा है? जयपुर। दूसरे नंबर पर आता है आपका जोधपुर। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, हल्दी घाटी का ऐतिहासिक युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ पचहत्तर, सोलह सौ पचहत्तर, पंद्रह सौ छिहत्तर या पंद्रह सौ अठहत्तर। तो प्यारे दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर को। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा, दशरथ शर्मा के अनुसार यदि आपको पूछे तो ध्यान रखना इक्कीस जून आपको डेट बताना है। दो डेट इसको देखने को मिलती है इस युद्ध की, अठारह जून और इक्कीस जून। यहाँ पर हम बात करें हल्दी घाटी युद्ध की तो मुगल बादशाह था अकबर। क्या नाम था? अकबर। अकबर का इतिहास इंडिया के इतिहास में मैंने पढ़ाएंगे, कुछ दिन बाद क्लास होगी तो उसमें आप ज़रूर पढ़ना। और यहाँ पर अपने मेवाड़ के शासक थे महाराणा प्रताप। कौन थे? प्रताप। इनके बीच में हुआ था हल्दी घाटी। हल्दी घाटी का मैदान कहाँ पर है? ये राजसमंद जिले में कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का Giran lignite thermal power project किस जिले में स्थित है? बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर या जैसलमेर? राइट आंसर हो जाएगा आपका बाड़मेर। जो भी नौजवान साथी बाड़मेर बता रहे हैं सभी का राइट है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। ऑपरेशन मोजड़ी का संबंध किस उद्योग से है? कांच उद्योग, वस्त्र उद्योग, उर्वरक उद्योग या चमड़ा उद्योग? नाम से ही पता चल रहा है मोजड़ी, मोजड़ी की आपकी क्या आती है? चमड़े की जूते आते हैं, तो चमड़ा उद्योग से है। डी यहां पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। राजस्थान के किस शासक को अभिनव भरताचार्य के नाम से पुकारा जाता है? महाराणा कुंभा, मानसिंह, जयसिंह या पृथ्वीराज चौहान? ये प्रश्न देखो कई बार एग्जाम में आ चुका है, बिल्कुल सिंपल है, सभी को आ रहा होगा जिसने इतिहास राजस्थान का पढ़ा है थोड़ा बहुत। अभिनव भरताचार्य, महाराणा कुंभा जो मेवाड़ के अपने राजा थे, एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। करवा चौथ का व्रत मनाया जाता है चैत्र शुक्ल चतुर्दशी, वैशाख शुक्ल चतुर्दर चतुर्थी, सावन कृष्ण चतुर्थी या कार्तिक कृष्ण चतुर्थी। प्यारे दोस्तों करवा चौथ का व्रत महिलाओं के द्वारा किया जाता है, सुहागन महिला भी करती है और कुंवारी महिलाएं भी करती है, लड़कियां करती है। तो करवा चौथ का व्रत आपका कब किया जाता है? कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को ये किया जाता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। जयपुर के संस्थापक सवाई जयसिंह के दरबार में विद्याधर था। ये सवाई जयसिंह आप सभी को पता है जयपुर के शासक थे और इनके दरबार में एक दरबारी था विद्याधर। ये वास्तुशास्त्री था, खगोल शास्त्री, ज्योतिष शास्त्री या शिक्षा शास्त्री। तो इसका यहाँ पर संबंध आपसे पूछा गया है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से, और कई बार एग्जाम में आ चुका है। ये वास्तुशास्त्री था विद्याधर भट्ट, बिल्कुल एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राजस्थान के किस जिले में जरगा पर्वत है? सिरोही, उदयपुर, जयपुर या अलवर? तो प्यारे दोस्तों जो जरगा पर्वत है आपका वो है उदयपुर में। भी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन कौन विद्यार्थी उदयपुर से क्लास देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। बीकानेर के राजा राय सिंह को पंद्रह सौ तिरानवे में किस अभियान पर भेजा गया? पंद्रह सौ तिरानवे में अकबर के द्वारा भेजा गया। थट्टा, मेवाड़, दक्कन या बंगाल? तो राय सिंह को भेजा गया था आपका बिल्कुल थट्टा। ए आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमृता देवी मृगवन स्थित है मथानिया, खेजड़ली, माउंट आबू या कायलाना झील? अमृता देवी मृगवन कहाँ पर स्थित है?
खेजड़ली, बिल्कुल भी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, तलवार की म्यान को साफ करने के लोहे के औजार को क्या कहते हैं? तलवार डालने वाली जो म्यान होती है उसको साफ करने के जो लोहे का एक औजार होता है उस लोहे के औजार को क्या बोलते हैं? सोल, अस्कन्नो, ओदन या अवोचन। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न, हाँ बिल्कुल भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी इस नौजवान साथी भावी कांस्टेबल भी आंसर बता रहे हैं सभी का राइट है, और यही प्रश्न है जो आपको एक नंबर आगे करेगा बाकी विद्यार्थियों से। किस किस का राइट हुआ है कमेंट करके जरूर बताएं। अगला प्रश्न देखते हैं, बनास मैदान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कौन सा है? ये मैदान कृषि के लिए अनुपयुक्त है। इसकी औसत समुद्र तल से ऊंचाई 150 से 300 मीटर है। यह जलोढ़ मृदा का यहाँ पर जमाव पाया जाता है। इसका ढाल पश्चिम की ओर है। तो सत्य कथन क्या होगा? यहाँ पर दो नंबर और तीन नंबर यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि सुवर्णगिरी किस किले को कहते हैं? जयगढ़ का, जालोर का, चित्तौड़ का या जैसलमेर का? सुवर्णगिरी राइट आंसर बिल्कुल जालोर का जो आपका किला है उसको बोलते हैं। बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नगलापीठ किस संप्रदाय से संबंधित है? विश्नोई, लालदासी, नाथ संप्रदाय या दादू संप्रदाय? नगलापीठ किस संप्रदाय से संबंधित है? बिल्कुल लालदासी संप्रदाय। भी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बेंगू चित्तौड़गढ़ किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? बेंगू जो किसान आंदोलन था इसका नेता कौन था? गोकुलभाई भट्ट, जयनारायण व्यास, रामनारायण चौधरी या विजय सिंह पथिक? बिल्कुल रामनारायण चौधरी आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक लाख तक की आबादी वाले शहरों के लिए नगर निकाय कौन सा है? ऐसे शहर जिनकी आबादी एक लाख से अधिक है उनके लिए नगर निगम, नगर पालिका, नगर परिषद या नगर मंडल? तो उनके लिए नगर पालिका है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि राजस्थान का प्रथम जाट राज्य स्थापित हुआ भरतपुर, टोंक, जयपुर या धौलपुर? तो राजस्थान का प्रथम जाट राज्य भरतपुर था। बी ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि सूरज प्रकाश ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई? दलपत, करणीदान, अचलदास या राजशेखर? सूरज प्रकाश ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई प्यारे दोस्तों? बिल्कुल करणीदान भी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। जो भी नौजवान साथी बी आंसर बता रहे हैं सभी का राइट है। एक बार भाई क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दे दोस्तों के पास में। हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई। ए है Kotputli, B Sanganer, C Amer, D Kaithun, Kaithun Kota. हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई सांगानेर, बिल्कुल सांगानेर जयपुर में की गई। बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, चूल्हे के आगे का वह भाग जहां राख एकत्रित होती है क्या कहलाती है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। आपने राजस्थान में ग्रामीण एरिया में ज़्यादातर जो चूल्हे होते हैं, हाँ, जहाँ पर लकड़ी वगैरह जलाई जाती है, उस चूल्हे में जो राख एकत्रित होती है लकड़ियों की, उसे क्या बोलते हैं? जो सामने वाला जो भाग होता है, आगड़ या रावो, बाड़ी, झालरा या बंगड़। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बिल्कुल उसे आगड़ बोलते हैं या रावो बोलते हैं। और आपकी भाषा में आपके एरिया में क्या बोलते हैं चूल्हे के आगे वाले भाग को, मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। अगला प्रश्न है कि राज्य का टेक्सटाइल सिटी कौन सा है? श्री गंगानगर, जयपुर, कोटा या भीलवाड़ा? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों टेक्सटाइल सिटी भीलवाड़ा। डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि सिरोही का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? कठपुतली, वालर, डांडिया या भवाई? प्यारे दोस्तों सिरोही का जो प्रसिद्ध नृत्य है वो है कौन सा है, मुझे कमेंट करके आप जरूर बताएं। वालर बिल्कुल सभी का राइट हो जाएगा। अगला है कि जैन विश्व भारती विश्वविद्यालय कहाँ पर है? यह प्रश्न कई बार आ चुका है। गोटन, लाडनू, डीडवाना या नागौर? जैन विश्व भारती विश्वविद्यालय कहाँ पर है? लाडनू। लाडनू कहाँ पर है? लाडनू आपका नागौर जिले में है। किस जिले में है? नागौर जिले में। तो आपका बी यहाँ पर लाडनू राइट हो जाएगा। लाडनू नहीं दिया हुआ है, जिला पूछा जाए तो जिला नागौर हो जाएगा। बनास नदी पर कौन सा बांध है? बिसलपुर, मेजा, जवाई या रामगढ़? बनास नदी पर आपका बिसलपुर बांध बना हुआ है। बनास नदी पर बिसलपुर बांध, बिल्कुल ए आपका यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट दोस्तों अगला प्रश्न है कि राज्य में जल अपरदन तथा वायु अपरदन से प्रभावित मिट्टियां है। कौन कौन सी मिट्टियां हैं जो जल अपरदन और वायु अपरदन से प्रभावित है? काली मिट्टी और बलुई मिट्टी, बिल्कुल राइट हो जाएगा बी आपका।
नेक्स्ट अगला देखते हैं, जिस समतल भूमि में केवल खरीफ की फसल होती है उसे क्या कहते हैं? बांकली, बांगर, क्या बोलते हैं जिसमें केवल खरीफ की फसल होती है? बांगर बोलते हैं। बी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। मारवाड़ के पांच पीरों में कौन शामिल नहीं है? हड़बूजी ये सांखला वंश के थे, पाबूजी राठौड़ थे, मेहाजी मांगडिया थे और जाम्बोजी। तो दोस्तों मारवाड़ में पांच पीर हुए हैं। गुरुजी पंच पीर के होते क्या है, सबसे पहले ये बताओ। पंच पीर वो होते हैं दोस्तों जिनकी पूजा हिंदू भी करते हैं और मुस्लिम भी करते हैं। तो जाम्बोजी बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो पंच पीरों में शामिल नहीं है। हड़बूजी है, पाबूजी भी है, मेहाजी भी है और इसके अलावा गोगा जी भी है और रामदेव जी भी है। ये पांच आपके पंच पीर है। नेक्स्ट एक देखते हैं अगला प्रश्न की लोकतंत्र की प्राथमिक पाठशाला कौन सी है? पंचायती राज संस्थाएं, विधानसभा, लोकसभा या राज्यसभा? राइट आंसर हो जाएगा पंचायती राज संस्थाएं, बिल्कुल ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि राज्य के किस भूभाग में अधिशेष जल की सर्वाधिक मात्रा विद्यमान रहती है? उत्तरी पूर्वी भाग, पश्चिमी, दक्षिणी पूर्वी या दक्षिणी? तो ना यहाँ बिल्कुल दक्षिणी भाग में रहती है। थोड़ा बहुत दिमाग लगाओगे तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि अपना पश्चिमी ये इलाका है चाहे उत्तरी इलाका है, इसके अंदर क्या है, यहाँ पर बिल्कुल पानी की बहुत, जल का बहुत अभाव है और यहाँ पर मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा पानी को सोख लेती है। अगला प्रश्न है कि अजान बांध किस अभयारण्य में स्थित है? शेरपुर, सरिस्का, रणथंभौर या घना पक्षी विहार? यदि आपको ये पता है कि अजान बांध है कहाँ पर, तो आप इसका आराम से आंसर दोगे। घना पक्षी विहार, बिल्कुल डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, भरतपुर। नेक्स्ट देखते हैं, सुमेलित करना है दोस्तों, बहुत ही शानदार प्रश्न है। बांध दे रखा है और संबंधित जिला दे रखा है। ऐसा प्रश्न आता है एग्जाम में हंड्रेड परसेंट। मोरेल बांध कहाँ पर है? सवाई माधोपुर। मेजा बांध भीलवाड़ा में है, पार्वती धौलपुर में है और बांकली जालोर में है। सारे यहाँ पर सही सुमेलित है, तो एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि माही नदी किन राज्यों में बहती है? माही नदी दक्षिण की गंगा राजस्थान की। ये देखो, ये राजस्थान का जो अपना मैप है, ये राजस्थान के दक्षिण से प्रवेश करती है और इधर अपने कहाँ से आती है माही नदी? मध्य प्रदेश से आती है। मध्य प्रदेश से राजस्थान में आती है। राजस्थान के जो अपने जिले हैं बांसवाड़ा, डूंगरपुर, इधर से ये वापस चली जाती है गुजरात में। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। ये कर्क रेखा को दो बार काटती है, दक्षिण की गंगा है इसे बोला जाता है।
बीसलपुर परियोजना है एक पेयजल व जल विद्युत परियोजना, एक पेयजल व सिंचाई योजना, एक विशुद्ध सिंचाई योजना, एक विशुद्ध पेयजल योजना। बीसलपुर परियोजना एक पेयजल एवं सिंचाई योजना है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सभी का स्वागत रहेगा क्लास में। एक बार क्लास को लाइक और शेयर करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर आपको वीडियो यहाँ पर मिलता रहे। आपको यहाँ पर खनिज और क्षेत्र पूछा गया है, कौन सा खनिज किस क्षेत्र में है बताना है आपको। बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों। देखो तांबा, तांबा आपका खोदरीबा सभी जानते हैं। जिप्सम, जिप्सम आपका जामसर, शीशा व जस्ता रामपुरा आगुंचा, रोक फास्फेट की खदानें हैं झामर कोटड़ा। हाँ, तो बिल्कुल इस प्रकार से आपका मिलान हो जाएगा। और नीचे कूट दे रखा है तो एक नंबर कूट आपको भरना है ऑप्शन में। नेक्स्ट अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूट से कीजिए। राजस्थान में प्रथम सीमेंट प्लांट लाखेरी में स्थापित किया गया। अगला है कि सोजत में टायर फैक्ट्री स्थित है। बीकानेर में स्टेट वुलन मिल स्थित है। राजस्थान में कोटा सूती वस्त्र उद्योग का प्रमुख केंद्र है। कौन से कथन सही है बताना है आपको। देखते हैं, देखिए किस किस का राइट होता है। तो यहाँ पर राइट हो जाएगा आपका राजस्थान में प्रथम सीमेंट प्लांट लाखेरी में स्थापित और बीकानेर स्टेट वुलन मिल स्थित, यानी सी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा विकल्प राज्य के पुरातात्विक स्थलों के उत्तर से दक्षिण दिशा में सही क्रम को दर्शाता है? यह प्रश्न बहुत ही शानदार आरएस लेवल का प्रश्न है, कई बार एग्जाम में आ चुका है और विद्यार्थी इस प्रश्न को देख के समझ ही नहीं पाते। पुरातात्विक जो स्थल है उनका उत्तर से दक्षिण दिशा में सही क्रम आपको बताना है। सबसे पहले उत्तर में आपको इधर ही आप देखोगे तो सुनारी, उसके बाद में गणेश्वर, फिर नगर और नगरी, यानी इस प्रकार से आपका बी आपका करेक्ट आंसर होगा। उत्तर से हम यदि दक्षिण की बात करें, पूर्व से पश्चिम में भी आपको पूछा जा सकता है, एग्जाम में कैसे भी प्रश्न आ सकता है घुमा फिरा कर। अगला प्रश्न देखते हैं, जसवंत सिंह ने काबुल से अनार के बीज लाकर जोधपुर के कौन से उद्यान में लगवाए? कागा उद्यान, कल्याण का उद्यान, राय का बाग या जसवंत उद्यान? अनार के बीज लाकर काबुल से लेकर आए थे जसवंत सिंह। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कागा उद्यान। नेक्स्ट अगला है कि मेवाड़ महाराणा राज सिंह ने शरणार्थी अजीत सिंह को कहाँ की जागीर प्रदान की? जेतारण, नाडोल, कालिंद्री या केलवा? राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल डी आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट है दोस्तों की पंद्रह और छियासी में केवल जिस राजपूत शासक को सात हज़ार का मनसब प्राप्त हुआ वह कौन सा था? मान सिंह, राय सिंह, भगवान दास या सुरजन हाड़ा? राइट आंसर हो जाएगा अपने आमेर के शासक राजा मान सिंह। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थानी चित्रकला की मूल शैली किस चित्र शैली को माना जाता है? शेखावाटी, ढूंढाड़, बूंदी या मेवाड़? राजस्थानी चित्रकला की जो मूल शैली है वो आपकी मेवाड़ शैली को माना जाता है। डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है दोस्तों की घूमर और घूमरा नृत्य किस क्षेत्र में सर्वाधिक प्रचलित नृत्य है? मेवाड़, शेखावाटी, मारवाड़ या वागड़? घूमर और घूमरा ये आपके हैं वागड़। डी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि राजस्थान की अमूल्य साहित्यिक धरोहर बांतारी फुलवारी कितने खंडों में उपबंध है या उपलब्ध है? तो बांतारी फुलवारी कितने खंडों में उपलब्ध है? दो, चार, बारह या नौ? राइट आंसर हो जाएगा बारह खंडों में। सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें आपको एक तरफ सूची दे रखी है विरासत की, दूसरी तरफ आपको स्थान दे रखा है, मिलान करना है, नीचे जो कोड दे रखे हैं। राइट आंसर क्या होगा? सबसे पहला आपके सामने है कि जल महल। तो जल महल कहाँ पर है दोस्तों? जल महल है आपका जयपुर में। एक थंबा महल, एक थंबा महल गुरुजी जोधपुर में है। जूनागढ़ का किला बीकानेर में है। तो इस प्रकार से आपका मिलान क्या हो जाएगा? बिल्कुल डी आपका कूट है वो राइट हो जाएगा। डी आपको भरना है परीक्षा में। नेक्स्ट है कि मी टू अभियान की शुरुआत कब हुई? यह आपका महिला बाल अपराध का प्रश्न है राजस्थान पुलिस वाले विद्यार्थियों के लिए। यदि आप राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आपके ये प्रश्न कोई काम का नहीं है। आंसर बताएं दोस्तों, मी टू अभियान की शुरुआत कब हुई? बिल्कुल राइट आंसर डी हो जाएगा भाई, अक्टूबर 2017 में हुई थी। अभिनेत्री थी तनुश्री दत्ता, इसने इसको गति प्रदान की। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय दंड संहिता की किस धारा के तहत किसी स्त्री को शब्द, अंग, क्षेत्र या कार्य जो किसी स्त्री की लज्जा का अनादर करने के लिए आश्रित है पर सजा का प्रावधान किस धारा में है? तो धारा 509 में है। भी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। राजस्थान में बाल विकास मुक्त अभियान किन संस्थानों के सहयोग से चलाया गया?
बाल विवाह मुक्त अभियान आपका चलाया गया, बिल्कुल डी राइट हो जाएगा उपयोग सभी। अगला है कि शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों की बालिकाओं हेतु स्कूल कॉलेजों में लड़कियों को अपराध के खिलाफ आवाज उठाने वाली सारथी योजना का शुभारंभ कब किया गया? तो सारथी योजना का शुभारंभ कब हुआ प्यारे विद्यार्थियों बताओ देखें। बिल्कुल 24 जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस पर 2018 को किया गया था। सी इज आपका करेक्ट आंसर। घरेलू हिंसा से संबंधित मामला कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? सेशन न्यायालय के समक्ष। नेक्स्ट है कि ए ने सोलह वर्ष से कम आयु की विधवा बी के साथ उसकी सहमति से संभोग करता है तो ए ने बी के साथ बलात्कार किया है, ए ने जारक्रम किया है, ए ने बलात्कार का अपराध नहीं किया। ध्यान रखना, ऐसे प्रश्न एग्जाम इस बार पूछे जाएंगे, हालत खराब हो जाएगी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ने बी के साथ बलात्कार किया है, बिल्कुल ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोच समझ कर आंसर देना पड़ेगा ऐसे प्रश्नों में। नेक्स्ट देखते हैं, जो कोई किसी पुरुष, स्त्री या जीव जंतु के साथ प्रकृति की व्यवस्था के विरुद्ध स्वेच्छा या इंद्रिय भोग करेगा उसे अधिकतम सजा दी जा सकती है। दस वर्ष कारावास, तीन वर्ष, सात वर्ष या आजीवन कारावास। जो जीव जंतु के साथ मान लो कोई संभोग करता है तो सजा का प्रावधान है आजीवन कारावास तक आपको हो सकता है। डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 34 को लागू करने में निम्न में से क्या आवश्यक तत्व नहीं है? तो अभियुक्तों की संख्या पांच हो, बी आपका राइट हो जाएगा। अगला है कि पोक्सो एक्ट के अंतर्गत बलात्कार के मामलों की जांच कितने समय में पूरी होनी चाहिए? एक महीना, दो, तीन या चार? तो जांच आपकी दो महीनों में पूरी होनी चाहिए, यानी साठ दिन में। नेक्स्ट अगला है कि बलात्कार संबंधी कानूनों को बदलने के लिए किस कमीशन को बनाया गया? Verma commission, Ramaswamy commission, Mehta commission या यशपाल कमीशन? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहली बार देखा होगा कुछ विद्यार्थियों ने, वर्मा कमीशन बनाया गया, ये आपका राइट होगा। अगला है कि यदि अरुणाचल प्रदेश में सुबह छः बजे सूर्य उदय होता है तो सौराष्ट्र में सूर्य उदय का संभवित समय क्या होगा? प्रातः साढ़े पाँच, साढ़े छः, सात या आठ बजे। ये प्रश्न आपके लिए है, कमेंट बॉक्स में आप आंसर जरूर बताएं। देखते हैं किस किस का राइट आंसर आता है। उन विद्यार्थियों का कल क्लास में नाम जरूर अनाउंस किया जाएगा।
मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। क्लास को लाइक और शेयर करें। कल से आपको मॉर्निंग में भी क्लास मिलेगी और इवनिंग में भी मिलेगी, दोनों टाइम आपको मिलेगी। शाम की क्लास आपको लंबी मिलेगी, एक घंटे की पूरी, और सुबह वाली क्लास आपको पंद्रह बीस मिनट की शानदार यानी सुपरफास्ट क्लास आपको मिलेगी। तो आप जुड़े रहें, तैयारी करते रहें, और आपको किस सब्जेक्ट की डिमांड है आप नीचे कमेंट करके बताएं, हम उस सब्जेक्ट की क्लास लेकर आएंगे आपके लिए।